अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि मैं आप लोगों के साथ क्राइटेरिया शेयर करती चलूँ, जैसे सबको ही पता होगा, लेकिन वैसे भी रिमाइंडर करवाना लाज़मी है क्योंकि टेस्ट अनकरीब सुन रहे हैं कि जल्दी होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इंग्लिश के अंदर फोर्टी परसेंट आपकी इंग्लिश है, जिसमें फ़ाइव आपके सिनोनाइम्स होंगे और फाइव आपके एंटोनाइम्स, और स्पेलिंग चेकिंग फाइव MCQs होंगे और टेन आपके कॉम्प्रिहेंशन से होंगे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से। तो ये फोर्टी परसेंट आपका क्राइटेरिया है इंग्लिश का। उसके बाद अगर हम देखें ग्रामर में, तो ग्रामर के अंदर एरर डिडक्शन के लिए प्रीपोजिशन और सेंटेंस स्ट्रक्चर, इनके पाँच पाँच MCQs होंगे। उसके बाद हम आते हैं मैथमेटिक्स की तरफ, तो मैथमेटिक्स के ट्वेंटी परसेंट होंगे, जिसके टेन मार्क्स आपके होंगे जो है बेसिक अर्थमेटिक, that mean के टेन क्वेश्चंस आपके होंगे अर्थमेटिक के और टेन आपके होंगे वर्ड प्रॉब्लम। उसके बाद अगर हम आ जाएं जनरल नॉलेज की तरफ, तो करंट अफेयर्स आपके और वर्ल्ड जनरल नॉलेज होती है वो फिफ्टीन होंगे। उसके बाद everyday science आपके टेन आ रहे हैं, इस्लामियात पाकिस्तान स्टडी वो फाइव आएंगे, कंप्यूटर आपके टेन MCQs आएंगे, तो टोटल होंगे हंड्रेड। अब इसकी तैयारी किस तरह करनी है, इंग्लिश जो आप बेसिक तैयारी करते रहते हैं आम तरह जो भी होती है उनकी प्रैक्टिस करते रहा करें। मैथमेटिक्स की भी मेरी अमूमन वीडियोस अपलोडेड हैं, उसकी भी आप तैयारी कर सकते हैं। जैसे कि हमने P S T G S T की तैयारी की थी, सेम सिमिलर इसी तरह भी इसकी भी यही होगी। अगर हम बात करें नीचे की थर्ड पोर्शन की जनरल नॉलेज की, तो everyday science के मैंने कुछ क्वेश्चंस जो हैं इंपॉर्टेंट अभी अपनी वेबसाइट पर अपलोड किए हैं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। तो उनको आप एक बार रीड कर लें जब भी आपको टाइम मिले, लेकिन रीड लाजमी कीजिएगा। मैं रीड करके आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती, इसीलिए मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ जो है कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है शेयर कर दूं जो कि हमारे टेस्ट के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो आए वो भी मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। आप जब गूगल में आएंगे और लिखेंगे फ़ारीना असलम, तो सामने कुछ पेज इस तरह से ओपन होकर आएगा। तो इस पर आप फ़ारीना असलम पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप मेरी वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर MCQs अपलोड किए हुए हैं, जो कि सिंध पब्लिक सर्विस वालों के लिए, फेडरल वालों के लिए और तमाम लोगों के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट everyday science के क्वेश्चंस हैं जो कि आप लोगों को पता होने चाहिए, तो इनकी तैयारी करना आपके लिए लाजमी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चंस यहाँ अपलोड किए हुए हैं, इनको आप रीड करें अच्छे तरीके से। क्या पता इनमें से कोई एक MCQs या दो MCQs आपके टेस्ट के अंदर आ जाएं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगे। कुछ ही मैंने MCQ सिलेक्टेड ही लगाए लिखे हैं, क्वेश्चंस लिखे हैं जो कि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। इनको आप जब भी टाइम मिले इनको रीड कर लिया करें, या जब फ्री बैठे तो इनको एक बार देख लिया करें, क्योंकि पढ़ते हुए जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमेशा अक्सर हमारे जहन में आ जाते हैं जब हम टेस्ट कर रहे होते हैं। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।